दुख का कारण एक व्यापारी को नीद न आने की बिमारी थी उसका नौकर मालिक की बिमारी से दुखी रहता था एक दिन व्यापारी अपने नौकर को सारी समपत्ती दे कर चल बसा समपत्ती का मालिक बनने के बाद नौकर रात को सोने की कोशिश कर रहा था किन्तु अब उसे नीद नहीं आ रही थी एक रात जब वह सोने की कोशिश कर रहा था उसने कुछ आहट सुनी देखा एक चोर घर का सारा सामान समेट कर उसे बांधने की कोशिश कर रहा था परन्तु चादर छोटी हुने के कारण गठरी बंध नहीं रही थी नौकर ने अपनी ओड़ी हुई चद्दर चोर को दे दी और बोला इसमें बांध लो उसे जगा देख कर चोर सामान छोड़ कर भागने लगा किन्तु नौकर ने उसे रोप कर हाथ चोड़ कर कहा भागो मत इस सामान को ले जाओ ताकि मैं चैन से सो सकूँ इसी ने मेरे मालिक की नीद उड़ा रखी थी और अब मेरी उसकी बातें सुनकर चोर की भी आँखें खुल गई